Hello guys, my name is Kuldeep and welcome to Study Funda. So आज का लेक्चर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है because आज के लेक्चर में हम बात करेंगे daily current affairs के एमसीक्यूज जो हमारे CDS, CAPF, AFCAT, NDA और बाकी जो अदर एग्जाम है ना उनके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। और ये 5 अक्टूबर का है, करंट अफेयर देखे जाएंगे। तो ये जो MCQs आएंगे ना तो आप इनको अटेम्प्ट कर सकते हैं और बाकी जो अपना स्कोर है ना वो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं। तो पहला MCQ है कि वर्ल्ड का largest khadi national flag has been unveiled, मतलब जो वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट खादी नेशनल फ्लैग है वो कहाँ अनवील हुआ है। ऑप्शन इसमें दे रखे हैं, पहला है लद्दाख, दूसरा है सिक्किम, तीसरा कश्मीर और चौथा है हिमाचल। तो ये चार ऑप्शन इसमें दे रखे हैं। तो अगर आपने न्यूज़, अगर आप डेली न्यूज़ फॉलो कर रहे होगे तो आप इसका आंसर सही बता दोगे, वैसे मैं बता दूंगा। तो इसका वैसे सही आंसर है answer number option number A Ladakh. तो ये जो वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट जो, जो वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट खादी नेशनल फ्लैग है ना वो लद्दाख में फहराया गया है, ठीक है। तो जैसे इसमें लिखा हुआ है कि 1000 किलो का हैंड वोवन खादी ट्राई कलर, मतलब हाथों से बना हुआ जो खादी का जो खादी से बना हुआ ट्राई कलर जो तिरंगा है वो लार्जेस्ट है अपनी in the country, was unveiled at top of high mountain overlook the Leh valley, मतलब ले वैली में इसको फहरा। मतलब पहले तो इनकी इसकी लोकेशन जानना, लोकेशन याद करना, दूसरा इसका वेट याद करना और तीसरा ये मतलब हाथों से बुना हुआ है और ये खादी ट्राई और खादी का है ट्राई कलर का, ठीक है। वैसे तो तिरंगा ट्राई, ट्राई कलर का होगा। और ये ना गांधी जयंती पर इसको फहराया गया है और Gandhi Jayanti seventy fifth anniversary of the India's independence, ठीक है। टू कम्युनिकेट द ये, ये इसके ऑब्जेक्टिव एम था, ठीक है, इस चीज़ को याद रखना। Then next इसमें है कि the flag which was unveiled is the largest hand woven and hand spun cotton khadi flag ever manufacture in India and it measure twenty twenty feet. मतलब पहले तो ये है कि ये पहला सबसे लार्जेस्ट है और ये पैसा फर्स्ट है। लेकिन सेकंड इसमें ये दे रखा है, इसके मेजर दे रखा है, मतलब ये 225 फीट एंड 150 फीट इसका वेट और चौड़ाई, लंबाई चौड़ाई है और इसका वेट जैसे बताया 1000 किलो है, ठीक है, इस चीज़ को याद रखना। और ये ना खादी डायर्स एंड प्रिंटर के द्वारा बनाया गया जो कि मुंबई बेस्ड है, ठीक है। और इसको अफिलिएट किसके द्वारा मिला, Khadi village and industry commission, ठीक है। और ये कुछ इस तरीके का दिख रहा है, तो इन पॉइंट्स को आप याद रखना। Then second question देखें। सेकंड क्वेश्चन है कि इंडिया में अक्टूबर को जो 2 अक्टूबर से लेकर आठ, आठ अक्टूबर तक कौन सा वीक सेलिब्रेट किया जाता है, ये क्वेश्चन है। ऑप्शन है क्लीनिनेस वीक, दूसरा है न्यूट्रिशन वीक, तीसरा है एजुकेशन वीक, चौथा है वाइल्ड वीक, ठीक है। तो ये चार ऑप्शन है, इसका सही आंसर है वाइल्ड वीक। तो अक्टूबर 2 से लेकर अक्टूबर 8 तक ये वाइल्ड लाइफ वीक को हम सेलिब्रेट करते हैं। तो जैसे कि इसमें न्यूज़पेपर में लिखा हुआ है कि events line up for the wild life world wild life week के लिए, तो ये ओकेजन किस occasion world wild life week के लिए इस ओकेजन पर हम इस वीक को सेलिब्रेट करते हैं। तो इसी पर ही इंदिरा गांधी जूलॉजिकल पार्क है। पहले तो आप कमेंट सेक्शन में आप इसकी लोकेशन हमें बताना, ठीक है। इंदिरा गांधी जूलॉजिकल पार्क की लोकेशन आप कमेंट सेक्शन में बताना, ताकि इससे आप जब सर्च करोगे ना तो ये एक साइकोलॉजिकल आपके माइंड में थोड़ा फीड हो जाएगा, ठीक है। तो इस इंदिरा गांधी जूलॉजिकल पार्क में ये इस इवेंट को मनाया गया। इसके अलावा काफ़ी सारे इवेंट इसमें ऑर्गेनाइज किए गए, various event to for wild life lovers के लिए, जो वाइल्ड लाइफ लवर्स होते हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा वेरियस इवेंट इसमें ऑर्गेनाइज किए गए। और ये वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ वीक है तो ये कुछ इसका कुछ लोग है, जैसे दो से लेकर आठ अक्टूबर के बीच में ये सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप याद रखना। देन नेक्स्ट क्वेश्चन हम इसमें देखें तो which cartoon character has been roped in is the official mascot for Namami Gange programme. मतलब इसका मतलब ये है कि मतलब ऐसा वो कौन सा कार्टून का करेक्टर है जो नमामि गंगे प्रोग्राम में ऑफिशियल मस्कट के तौर पर यूज़ किया जाएगा, ठीक है। ऑप्शन है शक्तिमान, चाचा चौधरी, छोटा भीम या मोटू पतलू। तो ये चार ऑप्शन है। तो इसका सही आंसर है चाचा चौधरी। तो चाचा चौधरी का जो कार्टून है ना वो ऑफिशियल मस्कट की तरफ पे यूज़ किया जाएगा किसके में, नमामि गंगे प्रोग्राम में। तो जैसे कि इसमें दिख रहा है ये कुछ कार्टून करेक्टर आप शायद आपने सभी ने बचपन में ज़रूर देखा होगा। तो ये चाचा चौधरी का कार्टून करेक्टर है। तो सेंटर ने इस चाचा चौधरी के जो कार्टून करेक्टर को ना इसको यूज़ करने के लिए किया ताकि जो बच्चों के अंदर जो सेंसिटाइज और जो यूथ हैं उनको उनको बताया जाए, ताकि जो गंगा के जो क्लीनिंग के बारे में बताया जाए इसके ज़रिए, ठीक है। तो इसके ज़रिए बच्चों और जो यूथ हैं उनको गंगा के क्लीनिंग के बारे में और बाकी जो अदर रिवर्स हैं उनके बारे में इसके ज़रिए बताया जाएगा, ठीक है। तो एन एम सी जी मतलब एन एम सी जी का मतलब क्या है, जैसे कि ये है national mission for clean Ganga, ठीक है। तो जैसे इसमें लिखा है N M C G has undertaken various public outreach programme, मतलब जो एन एम सी जी है वो काफ़ी सारे अलग वेरियस पब्लिक आउटरीच प्रोग्राम करेगी। मतलब लाइक जैसे हो गया गंगा क्वेस्ट हो गया, या टेलीविजन सीरीज भी स्टार्ट करेगी, लाइक जिसका नाम होगा रग रग में गंगा, या गंगा की बात, या चाचा चौधरी के साथ। तो ये चाचा चौधरी के साथ में इस कार्टून करेक्टर का यूज करेगा, तो इसमें ये बताया गया है, ठीक है। और नेक्स्ट इसमें जैसे कि लिखा है national mission for clean Ganga N M C G, तो इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। तो national mission for clean Ganga है वो रजिस्ट वो एक सोसाइटी के तौर पर रजिस्टर्ड हुई है, जिसको कब रजिस्टर किया गया था, अगस्त दो हज़ार इक्कीस में। तो बस इतना इसमें यही इंपॉर्टेंट हो जाता है, बिकॉज ये जो चाचा चौधरी वाला करेक्टर है उसकी जो सीरीज है वो इसके अंडर ही चालू होगी, तो इस वजह से ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। National mission for clean Ganga ministry of Jal Shakti के अंडर आती है।
देन नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो ऑल इंडिया कार रैली जिसका नाम सुदर्शन भारत परिक्रमा है वो स्टार्ट हुई थी सेकेंड अक्टूबर को किसके द्वारा? ठीक है, ऑप्शन है नरेंद्र मोदी, अमित शाह, अनुराग ठाकुर या किरण रिजिजू। तो ये चार ऑप्शन है, तो इसमें से एक सही आंसर होगा। ठीक है, तो इसका सही आंसर है option number B, Amit Shah. तो अमित शाह जो हमारे होम मिनिस्टर हैं, उन्होंने इस रैली को इनॉग्रेट किया था, फ्लैग ऑफ किया था, जिसका नाम है सुदर्शन भारत परिक्रमा। तो देखते हैं इसके बारे में। तो यूनियन मिनिस्टर जैसे बताया कि इसमें कि इसको फ्लैग ऑफ किया था, जिसका नाम है all India car rally for national security guard, जिसको एनएसजी बोलते हैं। ठीक है, इसका नाम है सुदर्शन भारत परिक्रमा। तो एनएसजी की जो रैली थी वो फ्लैग ऑफ किसके द्वारा की गई थी? होम मिनिस्टर अमित शाह के द्वारा। ठीक है, from the historic Red Fort of in Delhi, मतलब दिल्ली के लाल किले से इसको स्टार्ट किया गया था। ऑन द ओकेजन ऑफ आज़ादी, आज़ादी का अमृत महोत्सव। ठीक है, इसकी ओकेजन पर, आज़ादी के अमृत महोत्सव पर इसको इनॉग्रेट किया। तो इसमें कुछ चीज़ें याद रखना है कि ये जो रैली है ऑल इंडिया कार रैली थी नेशनल सिक्योरिटी गार्ड की एनएसजी की, जिसका नाम था सुदर्शन भारत परिक्रमा, और कहाँ से स्टार्ट हुई थी? रेड फोर्ट से। ठीक है, और किसके ओकेजन पर, कौन से ओकेजन पर ये हुई थी? आज़ादी का अमृत महोत्सव। ठीक है, इस चीज़ को याद रखना। और इसके अलावा अमित शाह जी ने एक और रैली भी इनॉग्रेट की थी, ऑल इंडिया साइकिल रैली। ये ठीक है, ये कार रैली थी, इसमें याद रखना ये कार रैली थी और ये थी साइकिल रैली जो कि सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स की थी। ठीक है, तो इन दो पॉइंट को याद रखना, NSG car rally, CAPF cycle rally. तो मतलब सी से वैसे याद रखना, सी सी ए पी एफ में सी, साइकिल का सी, तो इस तरीके से थोड़ा याद रख लेना। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who has recently inaugurated the India pavilion at the Dubai Expo 2020। मतलब दुबई एक्सपो जो 2020 हुआ था उसमें इंडिया का जो पवेलियन था वो किसने इनॉग्रेट किया था? ऑप्शन है नरेंद्र मोदी, पीयूष गोयल, अमित शाह या स्मृति ईरानी। ठीक है, तो इसका सही आंसर है option number B, Piyush Goyal. जो मिनिस्टर हैं हमारे, उन्होंने दुबई में एक्सपो जो 2020 हो रहा और वहाँ पर इंडिया पवेलियन का उन्होंने इनॉग्रेट किया था। तो ये कुछ ऐसा दिखता है मतलब वहाँ पर जो दुबई एक्सपो में वहाँ पर मतलब जो राम मंदिर जो बनना उसका वहाँ पर थोड़ा ग्लिम्स, मतलब उन्होंने कुछ दर्शन, कुछ दर्शन दिखाए थे। तो ये कुछ ऐसा ये इस तरीके का है, तो इस चीज़ को आप याद रखना। तो as you enter the Indian pavilion Dubai Expo 2020, मतलब जब आप इसमें एंटर करोगे दुबई एक्सपो 2020 में, तो आप देखें एक मिनीचर दिखा होगा मॉडल राम मंदिर का, जो कि अयोध्या में बिल्ट होगा, मतलब अयोध्या में बनेगा, अयोध्या में बनेगा। And under construction Hindu temple in Abu Dhabi, और एक और मंदिर है जो अंडर कंस्ट्रक्शन है, मतलब अभी बन रहा है अबू धाबी में। तो इस चीज़ को भी याद रखना, फर्स्ट सच इन सिटी, मतलब ऐसा वो पहला मंदिर होगा जो इस सिटी में। तो ये पॉइंट याद रखना, एक अबू धाबी में भी मंदिर बन रहा है जो हिंदू टेम्पल होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been appointed as brand ambassador of Uttar Pradesh one district one product scheme. मतलब उत्तर प्रदेश में एक स्कीम है वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, मतलब एक डिस्ट्रिक्ट की एक, एक डिस्ट्रिक्ट का एक प्रोडक्ट होगा, एक डिस्ट्रिक्ट का एक प्रोडक्ट होगा। मतलब किसी डिस्ट्रिक्ट में कोई चीज़ फेमस है तो उस चीज़ को उस डिस्ट्रिक्ट के लिए काफ़ी ज़्यादा मतलब फेमस कर दिया है। मतलब इससे जैसे, जैसे याद आ गया, जैसे अलीगढ़ के ताले होते हैं, ठीक है, सेम इसी तरीके अलग सिटी का कुछ अलग अलग तरीका होगा। तो इस उसको नाम दिया गया है one district one product scheme. तो इसका जो ब्रांड एम्बेसडर है वो किसको बनाया गया है, तो ये क्वेश्चन है, ठीक है। ऑप्शन है अजय देवगन, सोनू सूद, कंगना रनौत या विद्या बालन, ठीक है, ये चार ऑप्शन है। तो इसका सही आंसर है option number C, Kangana Ranaut जो एक्ट्रेस हैं, जो अभिनेत्री हैं, उनको इस स्कीम का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। तो जैसे कि इसमें लिखा है कि Kangana Ranaut named as brand ambassador of UP's one district one product scheme, ठीक है। तो यूपी गवर्नमेंट ने ये स्कीम को लॉन्च किया था और इसका एम था कि जो प्रोडक्ट, जो स्पेसिफिक प्रोडक्ट है या जो ट्रेडिशनल प्रोडक्ट है उसके, उसके लिए इंडस्ट्रियल हब्स बनाना, वो बाकी सब जितने भी वहाँ पर डिस्ट्रिक्ट हैं, जितने 75 डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पर इंडस्ट्रियल हब बनाना एक एक प्रोडक्ट के लिए अलग एक एक डिस्ट्रिक्ट में, ये इसका मेन ऑब्जेक्टिव था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which country observe its first national day for truth and reconciliation, ठीक है, मतलब वह कौन सी कंट्री है जिसने national day for truth and reconciliation observe किया है, ठीक है। तो ऑप्शन है इसमें ऑस्ट्रेलिया, जापान, यूके या कनाडा, ठीक है। तो इसका कोई एक सही ऑप्शन होगा, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मतलब कनाडा जो कंट्री है, कनाडा कंट्री ने national day for truth reconciliation day observe किया है, ठीक है। तो ये डे होता क्या, पहले तो पहले तो ये जो डे है वो ऑब्जर्व किया था सितंबर 30 को as a first national day for truth and reconciliation. ये इसलिए ऑब्जर्व किया था जो न्यूएस्ट फेडरल हॉलीडे है वो किनको, किनके, किनको ऑनर दे रहा है, वो दे रहा है लॉस्ट जो चिल्ड्रन है, जो बच्चे जो खो जाते हैं, लॉस्ट चिल्ड्रन हो गए, चिल्ड्रन हो गए, ये survivor of residential school, their families and communities, इनके लिए ये डे ऑब्जर्व किया गया है, ठीक है। तो ये डे ऑब्जर्व किया कहाँ पर, तो ये डे किसके द्वारा ऑब्जर्व किया गया था, कनाडा कंट्री के द्वारा। तो इस चीज़ को आप याद रखना, बस एक चीज़, ये दो पॉइंट इसमें याद रखने के, ये कनाडा में ऑब्जर्व किया जाता और ये lost children, survivor of residential school या and their families and communities, इनके लिए ये ऑब्जर्व किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो ये क्वेश्चन है कि which of the I, which of I I T has developed the first option of cornea transplant, मतलब ये कौन सी इंडिया में ऐसी कौन सी आई I T है जिसने कॉर्निया ट्रांसप्लांट का ऑप्शन डेवलप कर लिया है, ठीक है। ऑप्शन है I I T Hyderabad, I I T Delhi, I I T Mumbai या आई I T Patna, ठीक है।
ये चार ऑप्शन इसमें दे रखे हैं। तो इसका सही आंसर है आईआईटी हैदराबाद। आईआईटी हैदराबाद ने कॉर्निया ट्रांसप्लांट का जो ऑप्शन, उसका फर्स्ट ऑप्शन का ना वो डेवलप कर लिया, ठीक है। तो जैसे इसमें न्यूज़ में लिखा हुआ है कि IIT Hyderabad researcher create hydrogel to protect your eye from corneal scar. मतलब एक, एक तरह की डिसीज होती है जिसमें आँख कुछ इस तरीके की दिखने लगती है, ठीक है। तो जैसे इसमें बताया एक corneal scar is either opacity और irregularity in the cornea that could affect the corneal ability to accurately focus light. मतलब ये एक तरह की डिसीज है जिसमें इरेगुलरिटी आने लगती है, ताकि और जब भी और जब ये इरेगुलरिटी आती है तो इसमें आँख ना फोकस करने में थोड़ा परेशानी उसको होती है। तो ये, ये बीमारी और ये कुछ इस तरीके से दिखती है, ठीक है। तो इस पॉइंट को अब याद रखना, आईआईटी हैदराबाद ने ये रिसर्च डेवलप की थी। देन नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है who has, who has become the new vice chief of the Indian air force. मतलब जो इंडियन एयर फोर्स है उसके नए वाइस चीफ कौन है? ऑप्शन है अर्जन सिंह, संदीप सिंह, प्रताप चंद्र या सुब्रोतो मुखर्जी। तो ये चार ऑप्शन है, उनमें से कोई एक करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर है option number B Sandeep Singh. जो संदीप सिंह है वो इंडियन एयरफोर्स के वाइस चीफ हैं नए, ठीक है। तो जैसे इसमें है एक <coughs> सॉरी, तो जैसे एयर मार्शल संदीप सिंह हैं वो अपॉइंट किए गए हैं vice chief Indian air force के, और उन्होंने किनको सक्सीड किया है? Air marshal V R Chaudhari. और जो वी आर जो चौधरी हैं वो इंडियन एयरफोर्स के नए चीफ ऑफ एयर स्टाफ है, ठीक है। ये दो पॉइंट इसमें याद रखना, संदीप सिंह वाइस चीफ हैं और जो वी आर चौधरी हैं वो चीफ ऑफ एयर स्टाफ हैं इंडियन एयर फोर्स के। ये सब क्वेश्चन मैंने प्रीवियस वाली वीडियो में पढ़ाया था, तो इस पॉइंट को आप याद रखना, ठीक है। तो यही इसमें इन्हीं वीडियो में यही था। बाकी कल के लिए, कल नेक्स्ट वीडियो हम देखेंगे और कुछ नए इंटरेस्टिंग क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू एंड जय हिंद।